Rising Pakistan में कुछ ही अरसा हुआ, हमने आपके लिए एक नया सेगमेंट शुरू किया योगी हैदर के साथ और बहुत ही पॉपुलर जा रहा है। ये कभी कभी रौनक बख्शते हैं, हमारा रौनक बढ़ाते हैं और इज्जत अफजाई होती है हमारी कि हमारे सेट्स पे तशरीफ़ लाते हैं, लेकिन वो 10-12 मिनट आपकी लाइफ स्टाइल को बदलने के लिए बहुत अहम है। ख़ासतौर पे आज हम बात करेंगे अपने उन बहन भाइयों से जो मोटापे का शिकार हैं या मोटापे की आमद आमद उनको लग रही है अपने जिस्म पे और ज़रा घबराए हुए कि मोटे ना हो जाएं। तो योगा की ऐसी कौन सी बेसिक एक्सरसाइजेज हैं जो आपको मोटापे से दूर रख सकती हैं। थोड़ा सा मुश्किल काम है, लेकिन गौर से देखिए और योगी हैदर को आज फॉलो कीजिए। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम योगी हैदर,
वालेकुम अस्सलाम, thank you ji.
क्या हालचाल है?
ऑलवेज फिट, ठीक ठाक जी।
आपने देखा जनाब हमारे सोशल मीडिया पे तो ऐसे कारपेट बॉम्बिंग हो रही होती है मैसेजेस की, है ना?
सर लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, लोगों को आपकी बातचीत बहुत अच्छी लगती है, जो कुछ हम करा रहे हैं वो वर्कआउट बहुत अच्छा लगता है।
एग्जैक्टली exactly. तो आज जनाब क्या सीन है, मोटापा कैसे दूर करें हम?
सबसे पहली बात, मोटापा कैसे दूर करें। जो लोग भी मोटापे से निकलना चाहते हैं तो उन सबको मैं एक बात कहूँगा, मोटापा बाई चांस दूर नहीं होने वाला, किसी शॉर्टकट तरीके से दूर नहीं होने वाला, ये दूर होता है बाई चेंज। आपको अपनी ज़िंदगी में चेंज लानी है, इस वर्कआउट को अपनी ज़िंदगी के अंदर उतारना है, तो फिर देखिए चेंज कैसे आती है। आइए स्टार्ट करते हैं ताकि हम आ, आ,
बिल्कुल, ये पॉइंट बड़ा बैठे बैठे नहीं आ जाएगा, कोई टिप्स सुनने से नहीं आएगा, करने से आएगा।
मुझे फोन आते हैं, योगी जी कोई ऐसी चीज बताएं जिसे खा के वजन कम हो जाए। भाई खा के वजन कम नहीं होता, आपको कुछ करना होगा। तो आइए आज हम आपको बताएंगे कि वजन को,
साथ खाना भी और साथ वजन भी कम।
हाँ ऐसे रियली, और अक्सर फोन जो है वो लाहौर से ज्यादा आते हैं।
अच्छा, लेकिन जी गुजरांवाला, लाहौर, गुजरात, यहाँ के तो खाने ऐसे हैं कि फिर हाथ रोकना मुश्किल हो जाता है।
तो हाँ जी, लेकिन हाँ, तो वजन को कैसे कम किया जाए इसका आज मैं एक प्रॉपर फॉर्मेट, एक प्रॉपर वर्कआउट आपसे शेयर करना चाहूँगा।
अच्छा जी, क्या सीन है, कीजिए।
तो कोई भी योगा की एक्सरसाइज है उसको शुरू करने से पहले आपकी बॉडी का वार्म अप होना बहुत ज़रूरी है। तो आपने सीधे खड़े हो जाना है और राइट लेग को भी हम बैक पे स्ट्रेच करेंगे, दोनों हाथ ऊपर जाएंगे और ब्रीद इन।
हम्म
योगा की कोई भी एक्सरसाइज ब्रीदिंग के बगैर नहीं होती। आपकी बॉडी का ये जो पोस्चर है, ये पोस्चर जो है ये सीधा हो जाएगा और मेन बात आपकी बॉडी में एनर्जी आएगी और आपका इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग होगा, क्योंकि जब बॉडी के अंदर एनर्जी बिल्ट होती है, एनर्जी पैदा होती है, सर्कुलेट करती है एनर्जी, तो आपका इम्यून सिस्टम अपने आप स्ट्रांग हो जाता है। छोटी मोटी बीमारी आपको कुछ कहती नहीं है। तो आइए वर्कआउट की तरफ चलते हैं। आपने अपने मैट के ऊपर मैट को ही लेना है और खूबसूरत सा मैट लें, उस पर खड़े हो जाएं ब्रीदिंग के साथ। अभी हमारी राइट लेग पीछे जाएगी, दोनों हाथ ऊपर जाएंगे, ब्रीद इन। ये देखिए, वन टू, थोड़ा स्माइलिंग फेस के साथ, थ्री, फोर, यस, फाइव।
अच्छा, स्माइल भी हो। <laughs>
ये
अच्छा, बज़ाहिर बड़ी आसान एक्सरसाइज लग रही है,
सर तुसी आप करके देखें तो आपको पता चलेगा पूरी बॉडी की स्ट्रेच हो रही है। आपकी थाइस, ये जो मोटी मोटी थाइस हैं ये बेहतर हो जाएंगी, बढ़ा हुआ पेट बेहतर हो जाएगा, ये जिनका सीना जकड़ा हुआ है वो बेहतर हो जाएगा। ये पूरी बॉडी का वर्कआउट है। इसे आपने 10 मिनट से लेकर 50 टाइम, सॉरी 10 टाइम से लेकर 50 टाइम तक करना है। मैं फिर एक बार करके दिखाऊंगा।
कर सकते हैं जी।
ये देखिए ब्रीद इन के साथ वन, आपका ये फेस भी ऊपर जाना चाहिए ताकि आपका ये जो गले वाला एरिया है जिनकी डबल चिन हो जाती है वो भी बेहतर हो जाए। Once again one, come on sir, two, you can do it, three, हाथ ऊपर जाए, फोर, फेस भी ऊपर जाए, फाइव।
अच्छा, ये वैसे बज़ाहिर बड़ी आसान सी साथियों एक्सरसाइज लग रही है, लेकिन जब आप इसको करेंगे तो 15-20 तक जाना मुश्किल हो जाता है। प्रोग्राम के आगाज में हम बात कर रहे थे कि क्या योगा की एक्सरसाइजेस के लिए एक इस तरह से ट्रैक सूट टी शर्ट ही ज़रूरी है या शलवार कमीज़ में भी हो सकती है?
जी मैं ये कहूँगा कि आप प्रॉपर ड्रेसिंग के अंदर इस वर्कआउट को किया करें। जब हम शलवार कमीज़ के अंदर होते हैं कोई किया जा सकता है वर्कआउट, लेकिन थोड़ा अच्छा नहीं लगता, आपकी बॉडी जो है वो आपको खुद समझ नहीं आ रही होती कि मूवमेंट कैसे करनी है। जब आप लेग को आगे कर रहे होते हैं तो बीच में शलवार या कमीज़ जो है वो अटक रही होती है, इसलिए आप प्रॉपर ड्रेसिंग में रहें तो अच्छी बात है।
यानी तीन लोग इकट्ठे एक्सरसाइज कर रहे हो तो जरा कड़मस सा मच जाता है, शलवार अलग अपनी एक्सरसाइज कर रही है, कमीज अलग कर रही है, आप अलग जा रहे हैं, तो वो तीन के कोऑर्डिनेशन जरा मुश्किल हो जाती है।
हाँ जी, हाँ जी,
बेहतर है कि ट्रैक सूट और टी शर्ट में हो।
ट्रैक सूट में इसे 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 टेन टाइम से लेकर आपने फिफ्टी टाइम तक करना है।
ठीक है जी, अगली एक्सरसाइज जरा बताइए। ठीक है,
इसके बाद आपने मैट के अगले हिस्से पर आ जाना। ये आपकी बॉडी का वार्म अप भी हो जाएगा, बॉडी अलाइन भी हो जाएगी। ये पोस्चर जिंदगी में कभी भी ना रहने दें, अपना सिर्फ पोस्चर ठीक कर लें। मैं बारहा एक बार कहता हूं, पोस्चर ठीक कर लें, बीमारी आधी बीमारी तो इसी से खत्म हो जाती है। ओके जी, अभी नेक्स्ट जो वर्कआउट है वो मैं आपको कहूंगा कि आप ना करें, थोड़ा मुझे देखिए आप, ठीक है सर?
अच्छा, ओके,
ओके जी, यहां पर हमने सांस लेते हुए दोनों हाथों को पीछे लेकर जाना है। Breathe in, up and backward bending. ये देखिए हम पीछे की तरफ जाएंगे, then slowly breathe out के बाद फॉरवर्ड बेंडिंग होगा। आगे की तरफ झुकने की कोशिश करेंगे, थाइस पे स्ट्रेच आएगी, दोनों हाथों को अपने मैट पे रखेंगे, राइट लेग को पीछे लेकर जाएंगे। देखिए फेस ऊपर। अब नए लोग जब करेंगे तो उनकी ये बॉडी का शुरू में ये पोस्चर होगा, ये पोस्चर गलत है, दरमियान में से आपको नीचे आना होगा, फेस आप करें। ये देखिए गला स्ट्रेच हो रहा है, आपका पेट स्ट्रेच हो रहा है, चेस्ट स्ट्रेच हो रही है, पीछे वाला घुटना स्ट्रेट रखेंगे, राइट हाथ नीचे रखते हुए लेफ्ट हैंड आप ब्रीदिंग के साथ और ऊपर, ये पूरी बॉडी आपकी स्ट्रेच हो रही है, इलाइन हो रही है। इसके बाद लेफ्ट हाथ वापस आएगा, now downward facing में जाएंगे। ये हिस्सा आपका जितना अच्छा यानी नीचे की तरफ जाएगा, आपकी बॉडी उतनी बेहतर होगी, बॉडी उतनी इलाइन होगी। अब हमने राइट पाँव को आगे लेकर आना है, पर पहले हम राइट पाँव को पीछे लेकर गए थे। लेफ्ट हाथ नीचे रखेंगे, breathe in, right hand, right हाथ ऊपर जाएगा। भरपूर तरीके से स्ट्रेच करें। जब आप सांस लें तो कोशिश करें सांस को होल्ड करके रखें और सांस छोड़ते हुए वापस आएं, पोस्चर को ख़त्म करें, फिर आप वापस चले जाएं डाउनवर्ड फेसिंग में।
वाह,
इसके बाद आपने टेन टाइम, ये मेन वर्कआउट है आपका। ये देखिए ब्रीद इन के साथ अप आए, अब पेट पूरा स्ट्रेच हो रहा है, थाई स्ट्रेच हो रही है, ब्रीद आउट के साथ डाउनवर्ड।
अच्छा, एक पोजीशन में होल्ड रखना क्यों जरूरी होता है? आप कहते हैं होल्ड रखें, होल्ड रखें।
गुड। जब हम होल्ड रखते हैं, लाइक मैं कहता हूं कि आप इस पोस्चर में थोड़ा होल्ड रखें, रुकें, तो इसमें ग्रेजुअली आप रेंज ऑफ मोशन को बढ़ा रहे होते हैं। जो रेंज ऑफ मोशन है, लाइक अभी शुरू में मैं ऐसे हूं, मैं कहता हूं होल्ड रखें, तो होल्ड में ग्रेजुअली आपकी बॉडी आहिस्ता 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 स्ट्रेच होती है होल्ड के अंदर, और आपका रेंज ऑफ मोशन, यानी अब मेरा रेंज ऑफ मोशन फर्ज करें ये है, तो आहिस्ता आहिस्ता ये रेंज ऑफ मोशन यानी ये रेंज ऑफ स्ट्रेच कहेंगे वो बढ़ेगा और प्रॉपर मैं पोस्चर में आ, आ पाऊंगा।
हम्म, बढ़ते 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 फिर वो आगे चले।
तो अपवर्ड, अपवर्ड, यह है अपवर्ड फेसिंग डॉग स्ट्रेचिंग। सुबह को ये बिल्ली पोस्चर करती है, डॉग लाइन पोस्चर करता है, यह है डाउनवर्ड फेसिंग। इसे आप 10 बार करेंगे, एक बार से लेकर 10 बार। इसके बाद आपने अपनी राइट लेग को बैक पे स्ट्रेच करना है। ये मेन आपके पोस्चर आ रहे हैं। देखिए राइट लेग को मैक्सिमम ऊपर जब आप स्ट्रेच करेंगे, आपकी लेफ्ट थाई स्ट्रेच हो रही है, पूरी बॉडी लाइन होगी। और अब आपने अपने राइट पाँव को अंदर की तरफ रखने की बजाय अब राइट पाँव को बाहर की तरफ रखेंगे। जब आप बाहर की तरफ पाँव रख रहे हैं, ये थाई पूरी स्ट्रेच, फेस अप, ये अब लेफ्ट साइड पूरी स्ट्रेच हो रही है, बॉडी के अंदर कोई तनाव नहीं रहेगा, फैट रह ही नहीं सकती बॉडी के अंदर। अगेन राइट हैंड अप करेंगे, ये देखिए यहाँ पे होल्ड है और आहिस्ता आहिस्ता सांस रोक के आहिस्ता आहिस्ता बॉडी को पीछे की तरफ हम स्ट्रेच कर रहे हैं। वापस जाएंगे डाउनवर्ड फेसिंग में।
अच्छा, बहुत से लोग आप में से इस एक्सरसाइज को करते हुए दुश्वारी महसूस कर रहे होंगे। आ, मतलब आपको लग रहा होगा कि अच्छा जी, मतलब पीछे गए तो पता, पता लगे वापस ही नहीं आए, <laughs> तो वो वहीं की वहीं लक पीछे लॉक होगी, लक लॉक हो गई। इससे परेशान नहीं होना। योगी हैदर जिस वक्त आपके सामने डिस्प्ले कर रहे हैं, इसके पीछे साल हर साल की तपस्या है। क्यों योगी हैदर, ऐसा ही है ना जी?
जी ऐसा ही है, आप टाइम लगेगा, लेकिन आप स्टार्ट लें, स्टार्ट लें।
तो बॉडी को इस फ्लेक्सिबिलिटी में आने में टाइम लगेगा।
मैं बार बार कह रहा हूं, अगर शुरू में आपका ये पोस्चर इतना है तो नो प्रॉब्लम, आहिस्ता आहिस्ता इसको बेहतर करें। बैक से राइट लेग या लेफ्ट लेग आपकी शुरू में इतनी सी जा रही है तो नो प्रॉब्लम, शुरू में ऐसे ही होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली ये देखिए आपकी लेग स्ट्रेच हो जाएगी। लेग जब स्ट्रेच हो जाएगी ऊपर प्रॉपर तो पेट भी स्ट्रेच हो जाएगा, सीने के अंदर भी बेहतरी आ जाएगी। इसके बाद आप लेफ्ट पाँव को उठा के लेफ्ट हाथ के बाहर रखेंगे, फेस आप ये देखिए, आप नए बंदे का ये पोस्चर होता है, इसको कोशिश करें यहां पर लाने की, पेट भी बेहतर हो जाएगा, लोअर एब्डोमेन की सारी एक्सरसाइज हो जाएगी। Then left hand up stretch करेंगे।
Yogi Haider, वेरी गुड।
जी सर।
कभी ऐसा हुआ कि आप ऐसा कि एक्सरसाइज कर रहे हो तो पता लगे बाजू उधर से जाके मिला है और टांग उधर पीछे सोफे के पीछे रह गई थी, बाद में इकट्ठे कर रहे हो सारे लिम्स, ऐसा कभी हुआ?
<laughs> ऐसा नहीं होता जी। आप यूं समझिए कि पूरी बॉडी से आपकी डिप्रेशन भी उधर चली जाती है, बाजू तो नहीं जाता, आपकी डायबिटीज भी उधर चली जाती है, आपका मोटापा भी उधर चला जाता है, और जो आप बाकी रह जाते हैं आप एक खूबसूरत प्यारे इंसान रह जाते हैं।
ब्यूटीफुल, वाह वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। Yogi Haider, thank you very much. आपकी हमेशा एक्सरसाइजेज जो है बड़ा इंस्पायर करती हैं और मैं तो बड़ा आ, अपने जिम में जब मैं रोज़ प्रॉपर ट्रेनर काशिफ के साथ जब मैं जिमिंग करके फारिग होता हूँ तो उसके बाद जो स्ट्रेचिंग का अमल है वहाँ पे मैं योगी हैदर, मतलब देखें ना, दो दो डॉक्टरों से कंसल्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता। ਆਧੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਲਵੋ, ਅੱਧੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਲਵੋ, काम होना चाहिए। तो ट्रेनर काशिफ के साथ मैं करता हूँ एक्सरसाइज और उसके बाद योगी हैदर की मैं योगा के स्ट्रेचेस करता हूँ। और वाकई ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि आपकी जो चाहे मोटापा है, चाहे डिप्रेशन है, चाहे हाइपरटेंशन है, अल्लाह ताला हम सबको बीमारियों से दूर रखे, लेकिन ये वो पॉस्चर्स और ये वो चीज़ें हैं जो कि इंसान जिसके लिए पैदा हुआ था। हमें इन सोफों ने और गाड़ी ने और मोटरसाइकिल ने, है ना, हमें इस लैपटॉप ने हमें इन सब चीज़ों से दूर कर दिया।
हाँ जी, thank you जी, आपका बहुत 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 शुक्रिया सर।
Thank you very much, खुश रहें। हम Rising Pakistan में साथियों चल के लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अब्दुल्ला भाई हमारे साथ होंगे, अब्दुल्ला मंसूर। और आज कुछ 3D के जरिए पता नहीं क्या क्रिएट होने वाला है। देखिए यहां पे तो नहीं कुछ बनने वाला। Let's see, you never know.